Hi guys this is Akash welcome back to my YouTube channel so guys आज की जो वीडियो होने वाली है वो अगेन मेरी गाड़ी पे होने वाली है। एंड जिन लोगों को नहीं पता, मैंने अभी रिसेंट I20 लिया है। एंड है ना, मैंने इसको 1200 किलोमीटर के अराउंड ड्राइव कर लिया। सो, मेरा ये था कि भाई मैं एक ओनरशिप रिव्यू शेयर करूँ आप लोगों के साथ कि मेरा क्या इसके साथ एक्सपीरियंस रहा ट्वेल्व किलोमीटर तक, क्या मुझे इसके प्लस पॉइंट्स लगे, क्या इसके नेगेटिव पॉइंट्स लगे। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, मैं इसमें आपको सब कुछ एक्सप्लेन करूँगा। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को हिट कर देना। सो शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। गाइस ये है I20 का स्पोर्ट्स मॉडल एंड इसमें है ना आपको सिक्स वेरिएंट्स देखने को मिल जाते हैं। Era Magna sports sports optional Asta and Asta optional and ये जो वेरिएंट है ना भाई वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है। इस वेरिएंट के अंदर है ना आपको ऑलमोस्ट सारे बेसिक फीचर्स देखने को मिल जाते हैं इस प्राइस रेंज में। अगर मैं इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो भाई 950 के अराउंड ये मेरे को ऑन रोड देखने को मिल गई है गुड़गांव में। और भाई इस प्राइस रेंज में इतने बेस्ट फीचर मुझे और कोई गाड़ी ऑफर नहीं करी थी। मैंने बलेनो भी देखी थी और मैंने अल्ट्रोस भी देखी थी। भाई बलेनो का मेरा ये हिसाब था कि भाई वो बहुत ही मतलब लोग बोलते हैं ना टीन का डब्बा और बहुत हल्की गाड़ी है। और भाई मुझे बेस्ट ऑप्शन ये लगा, अगर मैं इसकी रेटिंग की बात करूँ तो भाई थ्री स्टार रेटिंग आपको इसमें देखने को मिलती है। और यही मैं दूसरी तरफ अल्ट्रोज़ की बात करूँ तो भाई अल्ट्रोज़ में फाइव स्टार रेटिंग थी, बट मैंने जब उसके अंदर बैठ के देखा ना तो भाई उसके अंदर मतलब इंटीरियर मुझे इतना क्लासी नहीं लगा जितना इसके अंदर मुझे फील हुआ इंटीरियर। और सबसे बड़ी बात भाई उसके अंदर थ्री सिलेंडर इंजन आता था अल्ट्रोज़ में, तो भाई उसका जो नॉइज़ थी थोड़ी थी, तो भाई इसमें फोर सिलेंडर इंजन आता जो कि बहुत ही ज़्यादा मतलब रिफाइंड इंजन है। इसमें आप गाड़ी स्टार्ट करो ना पता भी नहीं लगता कि भाई गाड़ी स्टार्ट है या नहीं। तो भाई मुझे तो बहुत बेस्ट लगा। और ये वेरिएंट लेने का मेरा एक ये पर्पस भी था, और क्योंकि भाई इसमें है ना मेरी सारी बेसिक नीड पूरी हो रही थी। अब इसमें है ना एक स्पोर्ट ऑप्शनल आता है जिसको मेरे को छत्तीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करने पड़ते, तो उसमें मेरे को मिल जाती एक तो सनरूफ हेड ऑन ऑन हो जाती इस वेरिएंट के अंदर। एंड अगर मैं आपको इसके इंटीरियर में लेके चलूँ तो भाई यहाँ पे है ना उसका लेदर फिनिश आ जाती है, ये हार्ड प्लास्टिक है, और यहाँ पे उसका वायरलेस चार्जिंग पैड आ जाता। अब छत्तीस हज़ार रुपये में मेरे को सिर्फ ये तीन फीचर्स मिल रहे थे, तो फिर मैंने कहा छोड़ो यार, मतलब वही है वैल्यू फॉर मनी, ये वेरिएंट यही है। सो आप लोग भी प्लान कर रहे हो ना तो भाई इस वेरिएंट से ऊपर मैं यूँ नहीं कह सकता भाई, जो आपका बजट है आप उसके हिसाब से चलो, बट मेरे लिए as a middle class family so भाई सबसे बेस्ट गाड़ी है ये इस प्राइस रेंज में।
सो भाई मेरा तो मतलब जो था मैंने आपको अभी बता दिया कि इस रीज़न से मैंने ये गाड़ी ली थी। और मैंने कॉम्पिटिटर्स में तो आपको बताया कि मैंने बलेनो देखी और अल्ट्रोज़ देखी। अल्ट्रोज़ का थ्री सिलेंडर इंजन है जो कि बिल्कुल ही मुझे अच्छा नहीं लगा। वो वाइब्रेशन करता है, जैसे ही आप गाड़ी स्टार्ट करोगे ना आपको फील होगा, आप मतलब जाके देखना आप टाटा के शोरूम में। तो भाई इसमें जो रिफाइनमेंट है ना भाई वो इस टाइम मतलब इस प्राइस रेंज में किसी गाड़ी में नहीं दिखी। और बलेनो आपको पता है हल्की है, टीन का डब्बा। सो भाई मेरा फाइनलाइज डिसीजन ये था, तो तभी मैंने ये ली। अगर मैं इसके इंटीरियर की बात करूँ तो भाई बहुत ही ज़्यादा इसमें आपको प्रीमियम इंटीरियर देखने को मिलता है। एंड मैंने इसको 1200 किलोमीटर के अराउंड इसको ड्राइव कर लिया है। इसकी फर्स्ट सर्विस भी ड्यू है, वो भी मुझे करानी है। एंड इस प्राइस रेंज में भाई आपको ऑलमोस्ट सभी मतलब फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। स्टीयरिंग पे आपको स्टीरियो ऑडियो कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे, राइट में क्रूज कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे और एमआईडी जो आपको है वो डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में देखने को मिल जाएगी, जो कि बहुत ही ज़्यादा क्लासी लगती है। मतलब मैंने जब ड्राइव किया ना इसको भाई मुझे अलग ही फील आया कि भाई मैं बहुत ही लग्जीरियस गाड़ी चला रहा हूँ, क्योंकि भाई बहुत ही अच्छा एनिमेशन है इसका। और जैसे कि आप सब लोगों को पता है आजकल जो बीएमडब्ल्यू की गाड़ियाँ हैं उसमें भी ऑलमोस्ट ऐसा ही आता है। और मुझे ये थोड़ा अच्छा लगा कि हाँ भाई इस प्राइस सेगमेंट में आपको लगता है कि आप एक लग्जीरियस गाड़ी में बैठे हो। और भाई अगर मैं इसके इंटीरियर की बात करूँ तो भाई डुअल टोन में आपको इसका इंटीरियर देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा क्लासी लगता है, आप लोग देख सकते हो। और इसके अंदर आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल देखने को मिलता है, जो कि मतलब इस प्राइस में बहुत ही मुझे अच्छा लगा। Wireless auto, Android auto, car play आपको देखने को मिल जाता है। एंड ये उसका I R V M है, जो कि मैनुअली आप एडजस्ट कर सकते हो। ऊपर आपको ये सनग्लास होल्डर देखने को मिल जाता है। और भाई यहाँ पे इसके आपको चारों पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे, विंडो लॉक अनलॉक। एंड ये इसका ओ आर वी एम का कंट्रोल है, जैसे मैं ऐसे करूँगा ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएंगे और करूँगा तो ओपन हो जाएंगे। तो भाई मुझे तो बहुत ही मतलब इस प्राइस रेंज में सबसे बेस्ट गाड़ी लगी है। अगर मैं इसके इधर की बात करूं तो भाई यहाँ पे आपको ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन देखने को मिल जाता है, आइडल स्टार्ट स्टॉप, ये हेडलाइट का मतलब लेवलर का कंट्रोल देखने को मिल जाता है। और इसके अंदर जो आपको स्टीयरिंग देखने को मिलता है वो टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों देखने को मिलता है। तो भाई ये चीज़ भी मुझे बहुत ही अच्छी लगी, टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक आपको दोनों इस प्राइस रेंज में देखने को मिलती है। भाई सबसे बड़ी बात भाई इसका जो सीटिंग कंफर्ट है ना भाई बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। एंड इसमें आपको हाइट एडजस्टमेंट सीट भी देखने को मिलती है भाई। और अगर मैं इसके पीछे आपको लेके चलूँ तो भाई पीछे भी है ना आराम से तीन बंदे आराम से कंफर्टेबली बैठ सकते हैं। आप लोग देख सकते हो कितना स्पेस है भाई इस गाड़ी में। अगर आप लोग भी प्लान कर रहे हो ना भाई I20 लेने का, तो भाई वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट यहीं पे यहीं है, क्योंकि भाई इसमें आपके ऑलमोस्ट सारे फीचर्स कवर हो जाएंगे। एंड आपको पीछे भी रियर एसी वेंट्स देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे फ़ोन का स्पेस और नीचे भी आपको चार्जिंग ऑप्शन देखने को मिल जाएगा।
बस इसमें मुझे एक थोड़ा जो डिसएडवांटेज लगी भाई, यहाँ पे है ना इन्होंने फिक्स्ड हेडरेस्ट दे रखे हैं, जो कि एक तरफ से मतलब जिसकी अब हाइट बड़ी हो उसके तो ऊपर से जाएंगे, तो भाई ये चीज़ मुझे थोड़ा मतलब वो लगा, मतलब उसको मतलब कंफर्टेबली नहीं बैठ पाएगा वो। बाकी और वही बात है यार, अब कंपनी थोड़ी बहुत कॉस्ट कटिंग तो करती ही है, वो चीज़ है। पीछे भी आपको यहाँ पे बोतल होल्डर देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे भी आपको डुअल टोन में इंटीरियर देखने को मिल जाएगा। अगर मैं इसके बूट स्पेस की बात करूँ तो भाई इसके अंदर अच्छा खासा आपको बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। ये देखो भाई, अच्छा खासा इसमें आपको बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। और उसी के नीचे इसके अंदर आपको स्टपनी देखने को मिल जाएगी। एंड रियल पार्सल ट्रे भी आपको इस वेरिएंट के अंदर मिलती है। एंड यहाँ ये इसका एक्सेस बटन है, जैसे आप इसे प्रेस करोगे तो ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगी, मतलब ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको I20 की बैजिंग देखने को मिल जाती है। एंड ये जो भाई लाइट है ना, ये पूरी टेल लाइट एलईडी है, ये पूरी कनेक्टेड है, रात को बहुत ही प्यारी लगती है। और इस वेरिएंट में आपको डिफोगर भी देखने को मिलता है, shark fin antenna, high mount stop lamp. भाई मुझे तो बहुत ही ज़्यादा मतलब अच्छी लगी है गाड़ी। एंड अगर मैं इसके टायर प्रोफाइल की बात करूँ तो भाई इसमें आपको 16 इंच के स्टील व्हील्स देखने को मिलते हैं। ये आर्टिफिशियल जैसे मतलब आप दूर से देखोगे तो आपको लोहे से दिखेंगे, बट ये है मतलब थोड़ा मतलब मेटल टाइप का मटेरियल है ये, देखो। और भाई इसमें जो आपको ब्रेक्स देखने को मिलेंगी, पीछे ड्रम ब्रेक्स देखने को मिलेंगी, फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक्स देखने को मिलेंगी, और फ्रंट में आपको यहाँ पे डीआरएल देखने को मिलेगी, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगती है। एंड ये आप इसकी फ्रंट से प्रोफाइल देखो भाई, इतनी गजब लगती है भाई ये एग्रेसिव लुक के साथ भाई। और यहाँ पे आपको स्कफ प्लेट देखने को मिलेगी। और मुझे भाई एक इसमें जो सबसे बड़ी डिसएडवांटेज लगी ना भाई, इसकी लाइट्स लगी, एलईडी लाइट्स। वो यहाँ एक प्रोजेक्टर दे देते ना भाई, पूरी गाड़ी पूरा मतलब बेस्ट हो जाती पूरी गाड़ी इस प्राइस रेंज में, सबसे ज़्यादा बिकती। क्योंकि भाई इसका जो थ्रो है ना वो इतना अच्छा नहीं है। और मैंने भी मतलब बहुत लोगों के रिव्यूज़ सुने हैं, वो इस गाड़ी को ड्राइव करते हैं ना, वो बोलते हैं कि है ना इसका जो थ्रो है नाइट का वो बहुत अच्छा नहीं है। और ये मैंने अपना खुद का एक्सपीरियंस किया है, 1200 किलोमीटर चला के मैंने ऑलमोस्ट रात को ही ड्राइव किया है, तो उसमें मुझे फील हुआ कि भाई इसका इतना अच्छा थ्रो नहीं है। जब आप किसी गाड़ी को ओवरटेक कर रहे होते हो तो भाई मतलब ऐसा लगता है कि <laughs> कम लाइट है, वो वही हिसाब है इसका। तो मैं ना सोच रहा हूँ चेंज कराने की, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना कि मुझे कौन सी लगवानी चाहिए, कौन सी नहीं लगवानी चाहिए। एंड यहाँ पे आपको जो Hyundai का लोगो दिखता है वो सर्टेन फिनिश में देखने को मिलता है। पहले वाली I20 में यहाँ पे था, अब उन्होंने Facelift में यहाँ कर दिया है। भाई मुझे तो बहुत ही मतलब इस प्राइस में सबसे बेस्ट कार लगी। एंड मैंने बहुत ही ज़्यादा रिसर्च करी थी इस गाड़ी को लेने के लिए, तो मैंने तभी सोचा कि भाई आप लोग भी प्लान कर रहे हो तो मैं एक वीडियो शूट कर दूं जिस पे आपका भी क्लियर हो जाए कि आपको ये गाड़ी लेनी चाहिए या नहीं। भाई गाड़ी 100% अगर आपका प्लान बन रहा है इस प्राइस रेंज में ज़रूर लो भाई। इसमें कोई भी मतलब मुझे जो नेगेटिव दिखा वो मैंने आपको बता दिया। एक हेडलाइट इसकी नेगेटिव दिखी मुझे, और तो मुझे और सबसे मतलब सही लगता है भाई प्लस पॉइंट और क्रूज़ कंट्रोल भी मैंने मतलब इसको मतलब यूज़ किया। कुछ लोग पता है क्या कहते थे इसका क्रूज़ कंट्रोल जो पुरानी वाली आती है ना I20, उसमें क्या होता था कि अटक जाता था। तो भाई इसमें मैंने अभी तक फेस नहीं किया ये चीज़। और सबसे बड़ी बात भाई लोगों को कंसर्न रहता है कि हमको इसकी माइलेज कितनी मिलेगी इस गाड़ी की। भाई देखो मैं आपको लाइव ही दिखा देता हूँ। सो गाइस ये इसकी MID है। इसमें भाई मेरे को अभी ये 12.8 की दिखा रहा है, ये इतनी माइलेज नहीं है इसकी। एक्चुअली मैंने है ना अभी अभी रिफिल कराया पेट्रोल, तभी ये इतनी दिखा रहा है, वरना ये मेरे को 16 की माइलेज दे देती है। अगर आपको मतलब वैसे अभी ये इतनी दिखा रहा है इसके अंदर, बट इसकी माइलेज है मतलब 14-16 के अराउंड सिटी में देगी। हाईवे पे अगर मैं बात करूँ तो 17-18 के अराउंड दे देती है भाई ये। इसमें आपको MID के भी बहुत सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे। इसमें आपको TPMS का भी फीचर देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा मतलब इस प्राइस रेंज में एक बहुत ही अच्छा फीचर है कि पहले हम लोगों को गाड़ियों में पता नहीं लगता था भाई उसमें कितनी मतलब हवा है, ये वो बार बार उतर के चेक करना पड़ता था। तो भाई ये अच्छा चीज़ की Hyundai वालों ने। अब वो ग्रैंड I10 में भी आपको बेस वेरिएंट में देते हैं। और सबसे बड़ी बात भाई इसके अंदर आपको 6 एयर बैग्स देखने को मिलते हैं स्टैंडर्ड्स में, और हिल होल्ड कंट्रोल भी आपको जैसे फीचर्स इसमें देखने को मिल जाते हैं। तो भाई यही था मेरा जो मैंने आपको रिव्यू दिया इस गाड़ी का। भाई मेरे हिसाब से तो बहुत ज़्यादा बेस्ट गाड़ी है। If you are planning to buy this car, so भाई मैं कह रहा हूँ आँख बंद करके कर लो, ले लो भाई, बहुत ही अच्छी लगी मुझे तो ये। बाकी आप किसी का मतलब अपनी हर किसी की अपनी अपनी चॉइस होती है, तो भाई मेरे हिसाब से तो मुझे बेस्ट लगी। और एक चीज़ और, मैंने है ना अब इसके अंदर 3-4 मतलब एसेसरीज लगवाई हैं। एक मैंने ये लगवाया भाई, ये GFX के डोर एजिस, जो कि बहुत ही ज़्यादा मुझे प्यारे लगे। एंड एक मैंने इसके सनशेड्स लिए हैं, वो भी आफ्टर मार्केट लिए हैं मैंने, ये कंपनी से तो मुझे महंगे पड़ रहे थे, तीन तीन हज़ार के पड़ रहे थे ये। तो मेरे को ये मतलब यूँ मान के चलो आप 500 में ऑल सेट मिल गया। पर भाई कंपनी है तो थोड़ा वो लूटती तो है ही। अगर मैं इसके मैट्स की बात करूँ तो मैंने ये थ्री डी मैट लिए हैं। भाई कुछ लोग है ना ये भी कंफ्यूज होते हैं हमें कौन से मैट लेने चाहिए। भाई सेवन डी मैट मत लिया करो, क्योंकि उसमें क्या होता है जब आप गीले चप्पलों या आपके शूज़ गीले हो, आप बारिश में गाड़ी ड्राइव करके उसमें बैठ रहे हो ना, तो उसके अंदर है ना वो मतलब पानी को सोख लेता है और उसमें से स्मेल आती रहती है बाद में। तो भाई ये चीज़ मैंने बहुत रिसर्च करके अपने ये मैट्स लिए एंड मैंने भाई GFX के मैट लिए हैं। अगर मैं इसकी प्राइसिंग की बात करूँ तो भाई मुझे 2500 के अराउंड पड़े हैं ये, और मैंने ऑनलाइन भी चेक किए थे तो 3800 के शो कर रहा था। तो भाई ये भी मुझे मतलब अच्छा लगा, इस प्राइस रेंज में सबसे बेस्ट मैट लिए मैंने। और पीछे भी मैं आपको इसके मैट्स दिखाऊं तो भाई बहुत ही मतलब पूरा सेट ही है ये। अगर इसमें मिट्टी भी मतलब हो जाए आप आराम से बाहर निकाल के साफ़ कर सकते हो इसे। सो भाई ये तीन चीज़ें मैंने बाहर से लगवाई थी जो कि मतलब मुझे था। और एक बस मेरा एक और कंसर्न है, इसके अंदर मेरे को एलईडी लाइट्स लगवानी चाहिए या नहीं, वो मैं अभी सोच रहा हूँ, बट यार नीड तो है क्योंकि इसका इतना अच्छा थ्रो नहीं है। सो वही है यार, मैं सोच रहा हूँ कि लगवाऊँ। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना कि मैं लगवाऊँ तो कौन सी लगवाऊँ और कितने वोट की लगवाऊँ। सो यही थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको पूरा इस गाड़ी के बारे में बता दिया। सो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching.